Hello friends, welcome to star का स्टडी पॉइंट। स्वागत करते हैं आप सबका इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्व वालों के लिए Most vvi Objective Question. यहाँ पे फिजिक्स का, भौतिक विज्ञान का दोस्तों 2022 के बोर्ड परीक्षा के लिए जो भी छात्र इंटरमीडिएट में है दोस्तों और बिहार बोर्ड से एग्जाम देना चाहते हैं आगामी बोर्ड परीक्षा मतलब 2022 के बोर्ड परीक्षा में, तो ये चैनल आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। यहाँ पे हम लोग physics, chemistry, bio, Hindi, English और मैथमेटिक्स का यहाँ पे क्लास स्टार्ट कर दिए हैं दोस्तों। चैप्टर वाइज यहाँ पे हम लोग गॉस पर में गॉस थ्योरम से इस चैप्टर से जितने भी टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स में, वो सारे क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, एक भी क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आप सभी के लिए। और भी क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो आप हमारे इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं, star का study point dot com Google पे लिखिएगा, या फिर मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसी वेबसाइट पे आप लोग को हर सब्जेक्ट का पहले तो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मिल जाएंगे और साथ में दोस्तों बीस बीस मॉडल सेट आप लोग को देखने के लिए मिल जाएंगे और question paper previous years question paper last ten years का। तो जाके आप लोग जरूर विजिट कीजिएगा स्टार का study point dot com visit website, ठीक है। इसी चैनल का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, तो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। और आप हमारा अब ऐप भी डाउनलोड सक-, डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। मोबाइल ऐप आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे, ठीक है, प्ले स्टोर से। तो चलिए यहाँ पे हम लोग जानते हैं दोस्तों, इसी तरह के आप लोगों को यहाँ पे केमिस्ट्री का भी वीडियो मिलेंगे, बायोलॉजी का भी जो छात्र रखे हैं, या फिर आप कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, चाहे मैथ का, मैथ से है या फिर बायोलॉजी से है। जितने भी छात्र यहाँ पे देखेंगे किस किस से स्ट्रीम से है, मतलब बायोलॉजी रखें या फिर साइंस रखें, मैथ, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा और वीडियो कैसा लगा वो भी आप लोग बताइएगा, ताकि इसी, इससे हम लोग भी अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए प्रोवाइड करवा सकें, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। वीडियो
देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन कर रहा है कि एक आवेशित चालक का क्षेत्र आवेश घनत्व सिग्मा है, इसके पास विद्युत क्षेत्र का मान होता है। तो दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का मान पूछ रहा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मान होता है सिग्मा बाय एप्सिलॉन नोट, ठीक है। ये सिंपल फार्मूला होता है जो गॉस थ्योरम से निकाले जाते हैं। तो एक का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर B, sigma by epsilon naught. अगला क्वेश्चन है, यदि गोले पर आवेशित आवेश जो है टेन माइक्रोकूलम हो तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मान पूछा है दोस्तों, तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फॉर्मूला होता है E into A, E into A, E जो है इलेक्ट्रिक फील्ड है और ए जो है एरिया है, और इलेक्ट्रिक फील्ड का मान फॉर्मूला होता है one by four pi epsilon naught into Q by R square. और एरिया है दोस्तों यहाँ पर सर्फेरिकल स्फेरिकल सरफेस दिया है, तो इसका एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से R square R square cancel हो जाएगा और one by four pi epsilon naught का जो वैल्यू होता है दोस्तों वो होता है नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, ठीक। और चार्ज का वैल्यू दिया है टेन माइक्रोकुलम, टेन और माइक्रो को लिखते हैं टेन के पावर माइनस सिक्स और यहाँ पर इंटू फोर पाई। तो इस तरह से यहाँ पर मल्टीप्लाइकेशन करेंगे तो हो जाएगा ये नौ चौक छत्तीस पाई, ठीक। और नाइन और यहाँ पे एक टेन, तो टेन के पावर टेन और इसमें से छः चला जाएगा तो टेन के पावर फोर बच जाएगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम। तो यहाँ पे जो है इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, दो का सही आंसर हो जाएगा A, thirty six pi into ten के power four newton metre square per coulomb. तो दो का सही आंसर होगा ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सिक्सटी फोर समरूप बूंदे जिनमें प्रत्येक की धारिता फाइव माइक्रोफैराड है मिलकर एक बड़ा बूंद बनाते हैं तो बड़े बूंद की जो है धारिता क्या होगा। यहाँ पे इसका कैपेसिटेंस पूछ रहा है दोस्तों बिग ड्रॉप का। तो इसके लिए फॉर्मूला बताए थे C V by C S into N के power one by three. C V निकालना है दोस्तों और सी एस का वैल्यू दिया है, यानी कि capacitance of small drop, small drop का है वैल्यू दिया है फाइव माइक्रोफैराड, एन का वैल्यू दिया है सिक्सटी फोर और इसके पावर वन बाई थ्री यानी कि इसका घनमूल निकालना है। घनमूल निकालेंगे दोस्तों सिक्सटी, सिक्सटी फोर का तो आ जाएगा फोर और इस तरह से इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो सी बी यानी कि कैपेसिटेंस ऑफ बिग ड्रॉप निकल जाएगा पाँच सौ के बीस माइक्रोफैराड। तो इस तरह से जो है तीन का जो है सही आंसर हो जाएगा बी ट्वेंटी माइक्रोफैराड।
हेलो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, घबराइए मत, सबका सोल्यूशन है डाउटनट। अगर आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना है, उस क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर आपको उस क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, सीबीएसई का हो, यूपी, महाराष्ट्र, राजस्थान, एमपी या फिर किसी भी बोर्ड का हो, चाहे आईआईटी, जेईई, नीट या छठी से बारहवीं का क्वेश्चन हो, इसका जवाब मिलेगा Doubtnut App पर। या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, साइंस, आपके सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट पर। साथ ही अब Doubtnut App पर पढ़िए कोटा के बेस्ट फैकल्टी से, जैसे GB sir, NS sir, Akansha ma'am, Prince sir जैसे टॉप टीचर से। यानी अब पूरी पढ़ाई होगी Doubtnut App पर। तीन करोड़ से ज्यादा बच्चे Doubtnut App पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और डाउनलोड कीजिए Doubtnut App.
अगला क्वेश्चन है किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर यदि क्यू आवेश रख दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाले विद्युत फ्लक्स कितना होगा। तो गॉस थ्योरम से इसका सिंपल फार्मूला फाई का होता है दोस्तों Q by epsilon naught. Q जो है उसके एरिया के अंदर कितना चार्ज है, उसके अंदर कितना चार्ज है, और अगर एप्सिलॉन नोट से भाग दे देंगे तो टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड फ्लक्स जो है निकल जाता है। तो यहाँ पे जो है इसका सही आंसर होगा चार का B Q by epsilon naught. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किस राशि का मात्रक वोल्ट पर मीटर होता है। तो वोल्ट पर मीटर देखिए दोस्तों इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला आपको पता होगा D V by D R. D V जो है दोस्तों चेंज इन पोटेंशियल है और पोटेंशियल का यूनिट होता है वोल्ट, ठीक है, और डी आर जो है मीटर है और डिस्टेंस है, सॉरी डिस्टेंस का यूनिट होता है मीटर, यानी कि वोल्ट पर मीटर जो है किसका यूनिट हो गया, वोल्ट पर मीटर जो है इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट हो गया। तो पाँच का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी।
इलेक्ट्रिक फील्ड का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है? यहाँ पर भी दोस्तों इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का जो है यूनिट बताना है। तो इसके लिए एक फार्मूला और भी होता है दोस्तों, आप फार्मूला देखेंगे इलेक्ट्रिक फोर्स का होता है F is equal to Q into E, और यहाँ से ई जो है ई निकालेंगे तो हो जाएगा एफ बाई क्यू, यानी कि फोर्स का यूनिट हो गया न्यूटन और चार्ज का यूनिट हो गया कूलम, यानी कि न्यूटन पर कूलम। ये भी जो है इलेक्ट्रिक फील्ड का जो है यूनिट है। तो सिक्स का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, न्यूटन पर कूलम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है किसी चालक की विद्युत धारिता का व्यंजक है। तो Q जो है दोस्तों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है पोटेंशियल का, V का, और प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट अगर हटाएंगे तो एक कांस्टेंट लगेगा, तो Q is equal to हो जाएगा सी वी, और यहाँ से C का वैल्यू निकालेंगे तो होगा Q by V। तो सात का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर A, C is equal to Q by V। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक खोखले गोले की त्रिज्या आर मीटर तथा उस पर आवेश Q है तो उसके केंद्र पर विद्युत विभव होगा। तो इसके सेंटर पर जो है दोस्तों जो खोखले गोले हैं उसके सेंटर पर जो पोटेंशियल का मान जो होता है भी सेंटर पर वो होता है one by four pi epsilon naught into Q by R. तो यहाँ पे ऊपर देखेंगे तो आठ का जो है सही आंसर हो जाएगा C, Q by four pi epsilon naught into R. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी विद्युतीय क्षेत्र में चालक को रखने पर उसके अंदर विद्युतीय क्षेत्र का मान कितना होगा। तो देखिए दोस्तों, अगर कोई कंडक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, अगर उसमें अगर कोई चार्ज वाला समूह है, अगर यहाँ पर अगर कोई मेटल रखेंगे, ठीक है, कोई कंडक्टर सब्सटेंस रखेंगे तो इसके अंदर जो है इलेक्ट्रिक फील्ड शून्य होगा दोस्तों, क्योंकि जो भी चार्ज है वो सरफेस पे आ जाएगा और अंदर में कोई भी चार्ज नहीं बचेगा, जिसके कारण इसके अंदर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है शून्य हो जाएगा। तो नौ का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, शून्य। अगला क्वेश्चन है किसी वस्तु का जो है परावैद्युतिक स्थिरांक हमेशा अधिक होता है। तो परावैद्युतिक स्थिरांक जो है दोस्तों हमेशा जो है एक से अधिक होता है। तो दस का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, वन से अधिक। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अवशिष्ट खोखले गोलीय चालक के अंदर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता होती है। देखिए दोस्तों खोखला गोला है, अगर उसको चार्ज भी देंगे तो अंदर कोई चार्ज नहीं जाएगा, सारा चार्ज जो है सरफेस पर आ जाएगा, जिसके कारण उसके अंदर कोई चार्ज नहीं बचेगा और इसके कारण यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी नहीं होगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर शून्य हो जाएगा। तो ग्यारह का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी।
शून्य। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है किसी संधारित्र की धारिता का मात्रक होता है, तो capacitance, unit of capacitance of capacitor, तो कैपेसिटर का कैपेसिटेंस का यूनिट होता है दोस्तों फैराड। तो बारह का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी फैराड। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि डायमेंशन ऑफ इलेक्ट्रिकल कैपेसिटेंस, यानी कि सी का जो है दोस्तों यहाँ पर डायमेंशनल फार्मूला को बताना है। तो सी वाला बताए थे Q is equal to V, और V को लिखते हैं दोस्तों Q is equal to W by Q, तो Q फिर ऊपर चला जाएगा तो ये हो गया Q स्क्वायर बाय W। और Q का जो डायमेंशन होता है दोस्तों I T होता है, और इसका स्क्वायर करेंगे तो आई स्क्वायर टी स्क्वायर, ठीक है। और इसका जो होता है वर्क का जो डायमेंशन फार्मूला होता है K G metre per second square, यानी कि M metre per second square M L two T minus two, ठीक है। तो अगर पूरा सॉरी इसका डायमेंशन लिखेंगे दोस्तों तो एम के पावर माइनस वन, एल के पावर माइनस टू और टी जो ऊपर जाएगा तो टी जो होगा फोर हो जाएगा और आई टू। तो इस तरह से जो है इसका डायमेंशन फार्मूला तेरह का आ जाएगा ए एम के पावर माइनस वन, एल के पावर माइनस टू, टी के पावर फोर और आई के पावर टू। ये जो है कैपेसिटेंस का डायमेंशन फार्मूला है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि चार संधारित्र में प्रत्येक की धारिता टू माइक्रोफैराड है, तो एक एट माइक्रोफैराड की संहिता बनाने के लिए उन्हें जोड़ा ना होगा। देखिए दोस्तों, जब बहुत सारे कैपेसिटेंस कैपेसिटर दिया रहता है, अगर उनको हम पैरेलल में जोड़ते हैं, ठीक है, तो उसका कैपेसिटेंस बढ़ जाता है। तो पैरेलल में इसका सिंपल फॉर्मूला होता है एन सी, ठीक है। तो एन देखिए कितना दिया है, एन दिया है टोटल नंबर ऑफ कैपेसिटर चार है और सी जो है प्रत्येक का दो दिया है, यानी कि आठ माइक्रोफैराड है। तो इसका मतलब है इनको हमको किस में जोड़ना होगा, पैरेलल में जोड़ना होगा, समांतर क्रम में जोड़ना होगा। तो चौदह का सही आंसर होगा यहाँ पर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि कई संधारित्र उपलब्ध हो तो उनके समूह में उच्चतम धारिता प्राप्त करने के लिए उन्हें जोड़ना होगा। फिर से क्वेश्चन यही है दोस्तों, उनको अगर ज़्यादा से ज़्यादा हमको अगर कैपेसिटेंस प्राप्त करना है तो उनको हम क्या किस में जोड़ेंगे, तो उसको हम जोड़ेंगे पैरेलल में, समांतर क्रम में। तो पंद्रह का सही आंसर होगा यहाँ पर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी संधारित्र पर आवेश की स्थितिज ऊर्जा की व्यंजक होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों E is equal to half C V square, ठीक है। तो सोलह का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर E is equal to half C V square. ये जो है किसी कैपेसिटर में उपस्थित चार्ज के कारण इसका कुल एनर्जी जो है इसका जो है वैल्यू होगा हाफ सी वी स्क्वायर।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, समान धारिता के एन संधारित्र के पहल, पहले समांतर क्रम में फिर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, तो दोनों अवस्थाओं की तुल्य धारितों धारिताओं का अनुपात है। तो इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का अनुपात निकालना है दोस्तों। देखिए पहले सीरीज में जोड़ते हैं तो सीरीज के लिए फॉर्मूला होता है, अगर एन नंबर जो है कैपेसिटर है और अगर प्रत्येक का कैपेसिटेंस सी है तो सीरीज में जोड़ेंगे तो इसका फॉर्मूला होता है सी बाय एन, और अगर पैरेलल में जोड़ेंगे पैरेलल में तो पैरेलल में होगा एन सी, ठीक है। अब दोनों का अनुपात निकालेंगे दोस्तों, अनुपात नहीं निकालेंगे सीरीज और पहले समांतर का, सॉरी इसके बाद सीरीज का, तो पैरेलल का पैरेलल का होगा एन सी है, ठीक है, और इसके बाद सीरीज का है श्रेणी क्रम में, तो श्रेणी क्रम के लिए हो जाएगा सी बाय एन, तो सी और एन जो है ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पे सी सी कैंसिल हो जाएगा यानी एन स्क्वायर, तो इसका अनुपात आ जाएगा एन स्क्वायर। तो सत्रह का जो है सही आंसर होगा सी। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद।